पंजाब विदान सबाचुनाव में आम आदमी पार्टी ने 117 सीटों में से 92 सीटों पर जीत हासिल की इस बीच ये वीडियो शेर करते हुए दावा किया जा रहा है कि आपकी जीत के बाद पंजाब में खालिस्तान जिन्दाबाद के नारे लगे ट्विटर और फेस्बुक पर ये वीडियो इसी दावे के साथ शेर किया जा रहा है इस दावे की सच्चाई जानने के लिए औल्ट न्यूज ने जाज शुरू की गौर से वीडियो देखने पर हमने नोटिस किया कि कुछ प्लेकाज पर जस्टिस फ़र दीप सिद्दु लिखा है दीप सिद्दु एक पंजाबी एक्टर थे जिनकी जनवरी 2022 में एक सड़क हाथसे में मौत हो गई थी दीप सिद्दु का नाम किसान आदोलंग के वक्त भी काफी चर्चा में रहा था इस बात को ध्यान में रखते हुए औल्ट न्यूज ने कीवद सर्च किया यूटुब पर 22 फरवरी 2022 को ये वीडियो अपलोट किया गया था यानि ये वीडियो चुनाव परिनाम के बात का नहीं हो सकता कैप्शन में इसे पंजाब के भटिंडा शहर का बताया गया था मेडिया संगठा न्यूज जे ने फेस्बुक पर इसे पोस्ट किया था पोस्ट के मताबिक दीप सिद्दू की याद में निकाली गई एक रैली में खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे थे यूटूब चैनल वीके न्यूस की रिपोर्ट में भी वाइरल वीडियो दिखता है इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भटिंडा में निकाली गई रैली में समर्थकों ने खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए थे कई रिपोर्ट के अनुसार दीप सिद्दू के अंतिम संसकार के दौरान भी खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगने की बात सामने आई थी यानि पंजाबी एक्टर दीप सिद्धू की याद में निकाली गई रैली का वीडियो गलत दावे के साथ शेर किया गया कि आपकी जीत के बाद पंजाब में खालिस्तान के समथन में नारे लगे झालिस्तान के बाद पंजाब में नारे लगे